हेलो सिक्स क्लास, आज हम आपके सामाजिक विज्ञान में पृथ्वी हमारा आवास के भूगोल की पाठ्यपुस्तक के छठे पाठ पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप को पढ़ेंगे। तो देखिए, जो स्थल रूप होते हैं, स्थल यानी ज़मीन के रूप जो होंगे पृथ्वी पर सभी जगह एक समान नहीं होते हैं, अनगिनत प्रकार के होते हैं, कुछ नीचे कुछ समतल होते हैं। तो कुछ स्थल रूप हैं, ये देखिए, पर्वत है, पठार, पर्वत श्रृंखला और सहायक नदी, झील, मैदान, स्थल संधि। ये प्रायद्वीप है जो तीन ओर से पानी से घिरा है, ये भित्रिका है, ये डेल्टा, नदी मुहाना, झील और द्वीप जो चारों ओर से पानी से घिरे होते हैं, और समुद्र। तो देखिए, ये जो होता है दो प्रक्रियाओं के परिणाम से बनते हैं। तो जो मैदान है या धरती के नीचे, उस पर धीरे धीरे गति होती है और प्रथम या आंतरिक प्रक्रिया जो होती है उससे बहुत से स्थानों पर पृथ्वी की सतह कहीं ऊपर उठ जाती है तो कहीं धंस जाती है। तो देखिए, क्या आप जानते हैं, पहाड़ी व स्थलीय भाग है जो कि आसपास की भूमि से ऊंची उठी होती है, 600 मीटर से अधिक ऊंचाई खड़ी ढाल वाली पहाड़ी को पर्वत कहा जाता है। तो 8000 मीटर से ऊंचा सबसे प्रमुख पर्वत है जो हिमालय श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है, एवरेस्ट पर्वत। और दूसरी वो बाहरी प्रक्रिया है जहाँ स्थल के लगातार बनने एवं टूटने की प्रक्रिया होती है। पृथ्वी की सतह के टूटकर घिस जाने को अपरदन कहते हैं और अपरदन की क्रिया से क्या होता है, जो सतह होती है वो नीचे हो जाती है और निक्षेपण की प्रक्रिया से इनका फिर से निर्माण होता है। निक्षेपण यानी कि मिट्टी है या बालू है, ये सब एक जगह से हवा पानी के द्वारा दूसरी जगह इकट्ठा कर दी जाती है। ये दो प्रक्रियाएं बहते हुए जल, वायु और बर्फ के द्वारा होती हैं। हाँ, हम विभिन्न स्थल रूपों को उनकी ऊंचाई एवं ढाल के आधार पर पर्वत, पठार या मैदानों में बांट सकते हैं। तो पर्वत देखिए, पर्वत जो है वो पृथ्वी की सतह से प्राकृतिक सतह की प्राकृतिक ऊंचाई है। पर्वत का शिखर छोटा और आधार चौड़ा होता है, नीचे का हिस्सा, और ये आधार हुआ जो नीचे का हिस्सा ये दिख रहा है, ये आधार हुआ, और आसपास के क्षेत्र से बहुत ऊंचा होता है। कुछ पहाड़ बादलों से भी ऊंचे होते हैं और जैसे जैसे आप ऊंचाई पर जाते हैं जलवायु ठंडी होती जाती है। कुछ पर्वतों पर हमेशा जमी रहने वाली बर्फ़ की नदियाँ होती हैं जिन्हें हिमानी कहते हैं, और कुछ ऐसे भी पर्वत हैं जो समुद्र के भीतर हैं और हम उन्हें नहीं देख सकते, लेकिन वो बहुत ऊंचे हैं। कठोर जलवायु होने के कारण पर्वतीय क्षेत्रों में बहुत कम लोग निवास करते हैं। धरातल जो होता है बहुत ही खड़ी ढाल वाला होता है। कृषि योग्य भूमि भी बहुत कम होती है। पर्वत एक रेखा के क्रम में भी व्यवस्थित हो सकते हैं जिसे श्रृंखला कहा जाता है। तो ये पर्वत है, देखिए ये भूपर्पटी है और ये वलित है, यानी कि ऊंचा उठ गया है। तो हिमालय भी जो है ऐसे ही वलित पर्वत है।
तो बहुत से पर्वतीय तंत्र समानांतर श्रृंखलाओं के क्रम में होते हैं जो सैकड़ों किलोमीटर में फैले होते हैं। हिमालय, आल्प्स और एंडीज़। हिमालय जो है एशिया में है, आल्प्स जो है यूरोप में है और एंडीज जो है दक्षिण अमेरिका की पर्वत श्रृंखला है। पर्वतों की ऊंचाई और आकार, पर्वत जो होते हैं ऊंचाई एवं आकार के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, वलित, भ्रंशोत्थ और ज्वालामुखी। हिमालय तथा आल्प्स जो है वलित पर्वत हैं और जिनकी सतह उबड़ खाबड़ और शिखर जो है वो शंकुआकार है। शंकुआकार यानी शंकु तीखे हैं ऊपर को। भारत की अरावली श्रृंखला जो है विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला है और अपरदन की प्रक्रिया के कारण ये घिस गई है हवा और पानी की चोट से। उत्तरी अमेरिका के अपलेशियन और रूस के यूराल पर्वत गोलाकार दिखाई देते हैं और इनकी ऊंचाई कम है। ये बहुत पुराने वलित पर्वत हैं। ये कह रहा है प्रशांत महासागर में स्थित मौनाकी पर्वत हवाई द्वीप सागर की सतह के नीचे स्थित है। इसकी ऊंचाई दस हज़ार दो सौ पाँच मीटर एवरेस्ट शिखर से भी अधिक है, लेकिन समुद्र के नीचे है तो हमको दिखाई नहीं देता। जब बहुत बड़ा भाग टूट जाता है और ऊर्ध्वाधर रूप में विस्थापित हो जाता है तब भ्रंशोत्थ पर्वतों का निर्माण होता है। ऊपर उठे हुए खंड को उत्खंड हॉर्स्ट और नीचे धसे हुए खंडों को द्रोणिका भ्रंश ग्राबेन कहा जाता है। यूरोप की राइन घाटी और वॉसजेस पर्वत इस तरह के पर्वत तंत्र के उदाहरण ये देखिए दिखाया, उत्खंड भ्रंश, द्रोणिका भ्रंश, भ्रंशोत्थ पर्वत हैं ये। और ज्वालामुखी पर्वत जो होते हैं वो ज्वालामुखी क्रियाओं के कारण बनते हैं। अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो और जापान का फ्यूजियामा ऐसे ही पर्वत हैं। पर्वत बहुत लाभदायक होते हैं। यहाँ पर पानी इकट्ठा होता है पर्वतों पे और बहुत सी नदियों का स्रोत जो होता है वो पर्वतों में स्थित जो हिमानी बर्फ़ की नदी होती है उससे होता है। और जलाशय जो तालाब से होते हैं उनको जल को लोगों तक पहुंचाया जाता है। पर्वतों के जल का उपयोग सिंचाई और पन पन बिजली यानी पानी के द्वारा बिजली उत्पादन की जाती है। नदी घाटियाँ और वेदिकाएँ कृषि के लिए उपयुक्त होती हैं। पर्वतों में अलग अलग तरह की वनस्पति, जीव जंतु, ईंधन, चारा, आश्रय और बहुत सारे गोंद, रेजिन आदि प्राप्त होते हैं। और सैलानियों के लिए पर्वतीय भाग बहुत उपयुक्त स्थान होते हैं, बहुत सुंदर होते हैं, तो लोग वहाँ देखने के लिए जाते हैं। पर्वतों की यात्रा उनकी प्राकृतिक सुंदरता को देखने के लिए करते हैं। विभिन्न प्रकार के साहसिक खेल जैसे paragliding, hang gliding, river rafting और स्कीइंग पर्वतों के प्रचलित खेल हैं। तो हिमाचल में और हम्म, उत्तराखंड के चमोली में ऐसे खेल खेले जाते हैं। ये ज्वालामुखी पर्वत है, देखिए इस तरह से ये अत्यधिक दाब से जो होता है मैग्मा बनता है अंदर लावा, और ये बाहर कहीं से भी उसको रास्ता मिलता है तो वहाँ से वो निकलता है। ये लावा निकल रहा बम और किनारों से जो निकलती पिघलती चट्टानें होती हैं, लावा होती हैं। और ज्वालामुखी शंकु का निर्माण राख और लावा की परतों के जमने से होता है।
अब है पठार। पठार उठी हुई एवं सपाट भूमि होती है, आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है। इसका ऊपरी भाग मेज के समान सपाट होता है। किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारे होते हैं जिनके ढाल खड़े होते हैं। पठारों की ऊंचाई कुछ सौ मीटर से लेकर कई हज़ार मीटर तक हो सकती है। पर्वतों की तरह पठार भी नए या पुराने हो सकते हैं। भारत का जो दक्कन पठार है, दक्षिण का पठार बहुत पुराने पठारों में से एक है। केनिया, तंजानिया और युगांडा का पूर्वी अफ्रीकी पठार, ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी पठार ऐसी उदाहरण है। तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊँचा पठार है, जिसकी ऊंचाई माध्य समुद्र तल से चार हज़ार से छः हज़ार मीटर तक है। पठार बहुत उपयोगी होते हैं, खनिजों की प्रचुरता होती है, इसीलिए विश्व के बहुत से जो खनन क्षेत्र होते हैं पठारी भागों में है। अफ्रीका का पठार सोना एवं हीरों के खनन के लिए, भारत में छोटा नागपुर के पठार में लोहा, कोयला और मैंगनीज के बहुत बड़े भंडार पाए जाते हैं। पठारी क्षेत्रों में बहुत से जलप्रपात होते हैं क्योंकि यहाँ नदियाँ ऊंचाई से गिरती हैं। भारत में छोटा नागपुर पठार पर स्वर्णरेखा नदी पर स्थित हुंड्रू जलप्रपात, कर्नाटक में जोग जलप्रपात ऐसी हैं। लावा पठार में काली मिट्टी बहुत अधिक होती है जो बहुत उपजाऊ होती है और खेती के लिए बहुत अच्छी होती है, कपास की खेती के लिए खास तौर से। और कई पठार में बहुत सुंदर रमणीय यानी कि घूमने योग्य स्थान होते हैं जो पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। फिर है मैदान समतल भूमि यानी बराबर भूमि के बहुत बड़े भाग होते हैं और माध्य समुद्री तल से 200 मीटर से अधिक ऊँचे नहीं होते हैं और बहुत काफ़ी समतल होते हैं। कुछ उर्मिल या तरंगित हो सकते हैं, उठे हुए मतलब। और अधिकांश नदियों और उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने हैं। नदियाँ पर्वतों के ढालों पर नीचे की ओर बहती हैं और उन्हें अपरदित कर देती हैं, जो अपने साथ लाती हैं बालू, कंकड़ पत्थर, उनको वो वहाँ पर इकट्ठा कर देती हैं और इन अपरदित पदार्थों को अपने साथ आगे की ओर ले जाती हैं। और जब बहुत धीमी उसकी गति हो जाती है मैदान में तो ऐसे पत्थरों को सब वहाँ पर इकट्ठा कर देती हैं। इन्हीं से मैदान बनते हैं। मैदान बहुत उपजाऊ होते हैं क्योंकि हर साल वहाँ पर नई मिट्टी आती है। परिवहन के साधनों का निर्माण करना आसान है क्योंकि समतल है और विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। नदियों के द्वारा बनाए गए कुछ बड़े मैदान एशिया और उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं। एशिया में स्थित भारत में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र का मैदान और चीन में यांगत्से नदी का मैदान ऐसे उदाहरण हैं। मनुष्यों के रहने के लिए सबसे उपयोगी क्षेत्र है। जनसंख्या बहुत अधिक होती है क्योंकि मकानों के बनाने और खेती के लिए यहाँ समतल भूमि बहुत ज़्यादा होती है। उपजाऊ मिट्टी के कारण ये भाग यहाँ पर बहुत प्रचुर मात्रा में खेती होती है जिससे लोगों को रोजगार मिलता है। और भारत में जो गंगा का मैदान है देश में सबसे अधिक उप जनसंख्या वाला क्षेत्र है। स्थल रूप एवं लोग, स्थल रूपों की विभिन्नता के अनुरूप मानव जीवन विभिन्न प्रकार से जीवन यापन करते हैं। पर्वतीय क्षेत्रों का जीवन कठिन होता है, मैदानी क्षेत्रों का जीवन पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में सरल होता है। मैदानों में फसलें उगाना, घर बनाना, सड़कें बनाना पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में अधिक आसान होता है। और विभिन्न प्रकार के जो अलग अलग क्षेत्रों में लोग रहते हैं उनके रहन सहन में भी अंतर होता है। और कभी कभी जो प्राकृतिक आपदाएँ होती हैं, भूकंप, ये सब बहुत विनाश कर देती हैं। इन आकस्मिक घटनाओं के बारे में जागरूकता पैदा करने से हम इनके खतरों को कम कर सकते हैं। और जल एवं स्थल के उपयोग में ला सकते हैं, इसका पता हम अपने आसपास के क्षेत्र से लगा सकते हैं। प्राय हम स्थल का उपयोग गलत तरीके से कहते हैं, जैसे उपजाऊ खेती योग्य भूमि पर हम मकानों का निर्माण बना दे रहे हैं, इससे हमारे स्थल रूपों का गलत उपयोग हो रहा है। इसी प्रकार हम लोग कूड़ा किसी भी भूमि में फेंक देते हैं, जो कि बहुत ही गलत है, और इससे क्या होता है, वहाँ पर बहुत सारी जहरीली गैसें होती हैं जो पर्यावरण को प्रदूषित करती हैं, और हमें इस तरह का उपयोग ऐसा नहीं करना चाहिए। उपलब्ध भूमि केवल हमारे उपयोग के लिए नहीं है, ये हमारा कर्तव्य है कि हम आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए पृथ्वी को सुरक्षित रखें। तो भारत सरकार के द्वारा स्वच्छ भारत मिशन चलाया जा रहा है, जिससे हमको स्वच्छ पर्यावरण मिले। तो ये बहुत सारे चित्र हैं, ये रेगिस्तान का चित्र है, ये समुद्र तट है, और यहाँ पर ना नौका दौड़ हो रही है, और ये समुद्र वहाँ पर घास फूस की और उनकी झोपड़ियाँ बनाई गई हैं। ये पहाड़ी क्षेत्र का मकान है और ये चाय के बागानों में पत्तियाँ चुनी जा रही हैं। ये भी पर्वतीय क्षेत्र का है। यहाँ पर जो रबर की नावें होती हैं, इनसे नदी में राफ्टिंग हो रही है। यहाँ पर चारागाह है, बकरियाँ चर रही हैं और ये एक बर्फील बर्फ़ सी पड़ी हुई है और यहाँ पर कुछ परिवहन के साधन है, कार वगैरह। तो इस तरह से हमने जाना कि विभिन्न प्रकार के स्थल रूप होते हैं जो विभिन्न लोगों के लिए उपयोगी होते हैं अलग अलग तरह से। तो हम लोग बहुत सौभाग्यशाली हैं कि हमें भारत जैसे देश में पैदा हुए हैं, जहाँ पर हमें सभी प्रकार के स्थल रूप दिखते हैं, सभी तरह के मौसम दिखते हैं। सो अपने इस चीज़ के लिए हम बहुत ईश्वर के क्या कहना चाहिए, ऋणी हैं कि हमें इस तरह की दृश्य देखने को मिल जाते हैं। Thank you for watching.